अगर आपको आर्थराइटिस की परेशानी है और इस वजह से आपके जोड़ों में दर्द रहता है तो एक सिंपल आपको रेमेडी बताता हूँ, ट्राई करिए, हो सकता है ये आपके लिए लाभदायक रहे। अगर आपको गाउट है यानी गठिया है, उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपकी मदद कर सकता है। नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर विवेक और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। बहुत ही सिंपल रेमेडी है, इसमें हम इस्तेमाल करेंगे पीपल की छाल का, जो आपको इजीली पंसारी की दुकान पर मिल जाएगा। आप इसको नेट पर भी सर्च कर सकते हैं या फिर आपके शहर में, कस्बे में आपको ये मिल सकता है। तो अब हम ये पीपल की छाल क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं? क्योंकि पीपल की छाल बॉडी में जो यूरिक एसिड है उसको नॉर्मलाइज करती है, जो आपको गठिया में मदद कर सकता है। पीपल की छाल आपका जो इन्फ्लेमेशन है उसको भी कम करती है, इसलिए हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। इंसुलिन को बॉडी में नॉर्मलाइज रखती है, बैलेंस रखती है, इससे भी आपका जो इन्फ्लेमेशन है, जो सूजन है अंदर, उसमें कमी आती है। तो ये फ़ायदे हैं पीपल की छाल के, इसलिए हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरी चीज़ जो हम इसमें इस्तेमाल करेंगे वो है टर्मरिक यानी कि हल्दी। हल्दी का इस्तेमाल क्यों करेंगे? क्योंकि हल्दी भी एंटी इन्फ्लामेटरी यानी कि सूजन को कम करने में सहायक होती है। थोड़ी सी हम इस्तेमाल करेंगे काली मिर्च। काली मिर्च का क्यों इस्तेमाल करेंगे? क्योंकि डाइजेशन को एड करेगी, मेटाबॉलिज्म को अच्छा करेगी, आपके पाचन को अच्छा करेगी, इसीलिए थोड़ी सी काली मिर्च का हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। आयुर्वेद कहता है कि सारी मिर्चें, हरी मिर्च, लाल मिर्च, काली मिर्च, सब में जो सबसे उत्तम मिर्च है, जो सबसे बेस्ट मिर्च है, वो होती है काली मिर्च। काली मिर्च का आपको इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए, बाकी मिर्चों का इस्तेमाल आपको कम करना चाहिए। तो हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं थोड़ी सी एक से दो चुटकी काली मिर्च। और लास्ट में, अंत में हम यूज़ करेंगे शहद। शहद का क्यों हम इस्तेमाल कर रहे हैं? क्योंकि शहद एक तो आपके टेस्ट को बेटर कर सकता है, दूसरा ये जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस हमारी बॉडी पर होता है उसको कम करता है, तीसरा ये हमारे गट के लिए यानी हमारे डाइजेशन के लिए, हमारे पाचन के लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि जो गुड गट बैक्टीरियाज होते हैं, जो अच्छे बैक्टीरियाज जो हमारे गट में यानी जो आंतों में रहते हैं, उनको और बढ़ावा देता है, उनकी ग्रोथ में हेल्प करता है। इसलिए हम यहाँ पर शहद का इस्तेमाल करेंगे। आयुर्वेद साफ कहता है अगर आप चाहते हो आपके कमर दर्द में आराम हो, आपके जोड़ों के दर्द में आराम हो, तो आपका डाइजेशन अच्छा होना चाहिए, आपका पाचन तंत्र बहुत अच्छा होना चाहिए। अब बात करते हैं इसको बनाना कैसे है। इसको बनाने के लिए हम लेंगे एक चम्मच पीपल की छाल का पाउडर। लेकिन अगर आपके पास चूर्ण रूप में यानी पाउडर रूप में नहीं अवेलेबल है, आपके पास पूरी छाल अवेलेबल है, तो आप जो छाल है आपके पास उसको आप तोड़ लीजिए, बुरादा सा बना लीजिए। बुरादा सा बनाने के बाद एक चम्मच वो बुरादा आप लीजिए, एक टीस्पून की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर, उसको लीजिए और इसको आप डालिए एक गिलास पानी में। अब इस एक गिलास पानी में आप डालेंगे एक चौथाई चम्मच टर्मरिक यानी कि हल्दी। हल्दी भी पाउडर फॉर्म में वही आप डालेंगे इसमें। इसके बाद इसी में आप डालेंगे एक से दो चुटकी काला नमक।
ये डालने के बाद इस पानी को आप मीडियम आंच पर रख दीजिए। मीडियम आंच पर रखकर इसको आपको पाँच से सात मिनट उबालना है। पाँच से सात मिनट में क्या होगा, जो ये पानी है, एक गिलास पानी, इसमें से आधा गिलास उड़ जाएगा, आपके पास आधा गिलास पानी बचेगा। इस आधे गिलास पानी को थोड़ी देर रूम टेम्परेचर पे रखिए। जब ये गुनगुना सा हो जाएगा तब इसमें आप शहद मिलाइए और इसको आप या तो खाली पेट पी लीजिए या खाने के एक घंटे बाद इसको आपको पीना है। अगर गैस्ट्राइटिस की प्रॉब्लम है तो आप इसको खाने के एक घंटे बाद ही पिएंगे, या फिर पेट में अल्सर है तब भी आप इसको खाने के एक घंटे बाद ही पिएंगे। दिन में एक से दो बार इसको पी सकते हैं, या तो सिर्फ सुबह पीजिए या फिर सुबह और शाम, दो बार आप इसको पी सकते हैं। कितने समय तक पीना है? कम से कम तीन से चार महीने आपको इसको पीना है। उसके बाद आप पंद्रह से बीस दिन का गैप कर सकते हैं, उसके बाद दोबारा से आप इसको शुरू करिए। कई लोगों को ये सिंपल सिंपल एकदम रेमेडी है, ये बहुत अच्छा आराम देती है, तो आप भी इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपको इसमें शहद नहीं डालना है, या फिर आपको शहद से एलर्जी है तो आप इसमें कोई भी मीठा द्रव्य नहीं डालेंगे। आप सिंपली इसको उबालिए, उबाल कर छान कर इसको आप गरम-गरम चाय की तरह पी जाइए। ये भी बहुत इफेक्टिव होता है। तो ये है सिंपल रेमेडी, लेकिन इसके साथ आपको अपनी बॉडी में विटामिन डी थ्री का लेवल हमेशा अच्छा रखना है। अगर आपने कभी भी चेक नहीं कराया है तो ज़रूर चेक कराइए विटामिन डी थ्री का लेवल, और अगर कमी है तो आपको विटामिन डी थ्री लेना होगा। हर मेडिकल स्टोर में आपको विटामिन डी थ्री मिल जाएगा, वहाँ से आपको विटामिन डी थ्री लेना शुरू करना है। आप अपने डॉक्टर से बात करिए, वो आपका विटामिन डी थ्री लेवल देखेंगे, उसके बाद बताएंगे क्या डोज आपको लेनी है। लेकिन मैंने गौर किया है कि डॉक्टर्स भी कई बार छोटी सी एक गलती कर देते हैं, वो ये है कि वो लोग कहते हैं भाई विटामिन डी थ्री का कोर्स तीन महीने का है, चार महीने का है, उसके बाद नहीं लेना है। नहीं, ऐसा आपको नहीं करना है। अगर आपके जोड़ों में दर्द है तो आपको जीवन भर विटामिन डी थ्री लेना होगा। या तो आप डेली सूरज में बैठे हैं, सुबह की जो सूरज की किरणें होती हैं दस बजे तक वाली, उसमें आप बैठिए, उसमें आप घूमिए, और ऐसा आप डेढ़ से दो महीना करिए। उसके बाद फिर विटामिन डी थ्री चेक कराइए। अगर आपकी बॉडी खुद से बना रही है विटामिन डी थ्री आपके सूरज में बैठने से, आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है। अगर नहीं बना रही है, फिर भी कमी है, तो आपको लेना पड़ेगा। नॉर्मल रेंज होती है विटामिन डी थ्री की, जो ब्लड टेस्ट कराता है उसमें तीस से सौ, आपका होना चाहिए अस्सी के आसपास। अगर तीस है, पैंतीस है, चालीस है तो इसको नॉर्मल मत समझिए, आप अगर चाहते हैं आपके जोड़ अच्छे रहें, आपको परेशानी ना हो, गठिया ना हो, आपको ज़रूरी है विटामिन डी थ्री अच्छा रखना। तो अगर 30 से 100 नॉर्मल है, 80 अपना विटामिन डी थ्री आपको रखना है। कभी भी विटामिन डी थ्री नहीं गिरने देना है अगर आप चाहते हैं आपके जोड़ अच्छे रहें। बाकी अगर आपके घुटनों में दर्द है या पीठ में दर्द है, ये ज़रूर करिए। इसके साथ आपको कुछ एक्सरसाइज भी करनी होगी। एक्सरसाइज के लिए मेरी अलग से वीडियोज़ हैं, उनके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। वो एक्सरसाइजेस आप डेली करिए, विटामिन डी थ्री लीजिए, ये काढ़ा पीजिए और एक्सरसाइजेस करिए, आपको अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपका धन्यवाद करना चाहूँगा कि आपने अपना अमूल्य समय और ध्यान इस वीडियो को दिया, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में एक बड़ी मुस्कुराहट के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।